आपके वज़ीर आज़म जो दूसरी कंट्रीज़ में जाते थे और कैसे जाते थे, मैं वीडियो देख रहा हूँ। और मोदी जाता है तो पूरी दुनिया में उसने बताया कि भारत क्या है, ऐसे खड़ा होता है वो पूरी दुनिया के बीच में। आपको उसने पूरी दुनिया में इज्जत दिलवाई, आपको गैरतमंद बनाया। तो मोदी को आप सुनहरी लफ्ज़ों में ना उसका नाम लिखें।
आपको अमेरिका फ्यूचर में उस तरह डील करेगा जिस तरह आपको India चाहेगा। This is written everywhere in Washington DC.
वैसे हारून साहब पचहत्तर साल हो गए हम किन कामों में फंसे हुए हैं?
या
India को देखें कितना आगे जा रहा है।
इन्हीं कामों में फंसे रहे होने की वजह से तो यही तो नतीजा वो।
अच्छा, मोदी की क्वालिटी ये है एक कि जो तो इसके साथ दोस्ती करता है ना, मोदी उसके लिए अपनी जान भी दे देता है, मतलब उसे कहाँ से कहाँ ले जाता है। और जो इसके साथ दुश्मनी करता है वो अगला लफ्ज़ मैं नहीं बोलूँगा, तो उसके साथ वही होता है।
उधर अमेरिका ने Pakistan की कुछ कंपनियों को जो है वो ब्लैकलिस्ट कर दिया है चाइना के साथ।
पता नहीं खान साहब को ये किसने कह दिया कि जिसको भी पकड़ के ले जाती है पुलिस उसके कपड़े उतार देती है, शायद इसी वजह से खान साहब भी घबरा रहे हैं।
आसिफ जरदारी साहब कह रहे हैं कि बिस्तर के नीचे हैं।
चल मेरे भाई, चल चल मेरे भाई।
हमें तो अमेरिका जो है वो ब्लैकलिस्ट करता है और India को टेक्नोलॉजी दी जा रहा है।
खान साहब ने ये भी कहा कि जी इंडियन मीडिया जो है वो Pakistan को जलील कर रहा है। जी एग्जैक्टली यही वर्ड खान साहब ने इस्तेमाल किया कि जी इंडियन मीडिया Pakistan को जलील कर रहा है। लेकिन खान साहब इंडियन मीडिया को मसाला भी तो आप ही दे रहे हैं ना, मतलब वो ऐसे तो जलील कर नहीं सकता।
आप और मैं अगर India में पैदा हुए होते तो आज आलू दो रुपये किलो खरीदते आप ही। हर एक बंदा आपको कहाँ से कहाँ ले गया, आपके India को इज्जत दिलवाई पूरी दुनिया में। जो इंडियन, आप खुद देखो, India वालों को कह रहा हूँ, आपके वज़ीर आज़म जो दूसरी कंट्रीज़ में जाते थे और कैसे जाते थे, मैं वीडियो देख रहा हूँ। और मोदी जाता है तो पूरी दुनिया में उसने बताया कि भारत क्या है, ऐसे खड़ा होता है वो पूरी दुनिया के बीच में। आपको उसने पूरी दुनिया में इज्जत दिलवाई, आपको गैरतमंद बनाया। तो मोदी को आप सुनहरी लफ्ज़ों में ना उसका नाम लिखें। गांधी के बाद मोदी का नाम होना चाहिए, उसकी तस्वीर के साथ मोदी की तस्वीर होनी चाहिए। अगर India वाले उसे इज्जत देंगे तो और India ऊपर जाएगा। और इन्होंने गांधी उसे मोदी को इज्जत ना ना दी, वो वो इनका भी Pakistan की तरह पछताएंगे ये लोग। पूछे क्यों, पूछे क्यों? देखिए मोदी, ये सारी बातें मोदी की क्वालिटीज़ तो मैंने आपको बता दी। अब होता क्या, मोदी जिंदा है, अभी है, देखो बुजुर्ग हो चुका हुआ है, पता नहीं आज नहीं कल नहीं, सब नहीं जाना है, आपने भी जाना है, मैंने भी जाना है। अगर इस बार इलेक्शन होते हैं India में और वो मोदी की जगह पे किसी और को वज़ीर आज़म बनाते, इतने अनलक्की, इतनी बैड लक मैंने ज़िंदगी में ना किसी की देखी होगी और ना सुनी होगी कि ऐसा शख्स टैलेंटेड, जीनियस, देखने में कुर्ता पजामा और अंदर से बब्बर शेर, बात समझो, देखने में आम सा आदमी, एमी नहीं मोदी की तारीफें करता, कोई तो क्वालिटी है यार, मैं तारीफें करता हूँ और मैं नहीं करता, पूरी दुनिया करती है, सबसे लड़ो, सबको पकड़ो जाके, मुझे अकेले को ना पकड़ो यार। उसने अपनी जनता को पावर देखी कि मैं इसकी पावर कैसे यूज़ करूँ, उसने फिर पावर पूरी दुनिया को दिखाई। वो ब्लैकमेल नहीं होता किसी से भी, वो कहता है चलो कोई बात नहीं, हम नेक्स्ट अगला, और फिर जिनसे वो कहता है ना चलो जाओ, वो फिर तरले करता हुआ आता है मोदी के साथ। अच्छा, मोदी की क्वालिटी ये है एक कि जो तो इसके साथ दोस्ती करता है ना, मोदी उसके लिए अपनी जान भी दे देता है, मतलब उसे कहाँ से कहाँ ले जाता है।
और जो इसके साथ दुश्मनी करता है वो अगला लफ्ज़ मैं नहीं बोलूँगा, तो उसके साथ वही होता है। तो इसलिए होता
शायद व्यूअर्स को अच्छा लगे लेकिन अवाम बुरा मना जाए।
आ, मतलब हम करते ही नहीं ऐसी बात, क्योंकि पहले मुझे लोग गद्दार कहते हैं तो और मज़ीद गद्दार ना बना देना।
सही बात है।
पूरा India तो मुझे प्यार देता है, क्योंकि India आपने देखा है कि लास्ट टाइम मुझे इतनी खुशी हुई यार, मैंने लाखों कमेंट पढ़े लोगों के, पूरी पूरी रात बैठ के कमेंट पढ़ रहा था मैं लोगों के, इतना प्यार दिया उन लोगों ने, इतना प्यार दिया, शायद मुझे इधर किसी ने ऐसा प्यार नहीं दिया।
सही।
देखिए देखिए अब मैं आपको वही बात बताता हूँ जो मैंने उस चैनल पे ये बात की थी और मुझे लोगों ने गद्दार कहना शुरू कर दिया।
हम डिजर्व नहीं करते, हमें दो रुपए किलो आलू मिले।
अब उसमें क्या होता है, देखिए मैंने ये नहीं कहा कि हम इंडियन हो गए, या ये बात को समझना है आपने।
सही बात।
आप और मैं अगर India में पैदा हुए होते तो आज आलू दो रुपये किलो खरीदते आप भी, पेट्रोल 95 से 105 रुपये तक लेते आप, टमाटर आलू प्याज ईच एंड एवरीथिंग को बीस रुपये में ले आओ, तकरीबन बीस रुपये में ये हर चीज़ अवेल है India के बीच में।
हम्म। सही कह रहे हो। बिल्कुल। सही बात है।
आप क्यों नहीं ले रहे हो? ज़मीन तो ये वही है यार, India में कोई अलग ज़मीन तो नहीं है, वो एक ही ज़मीन है, उसमें से लाइन खींची गई है, तो ज़मीन तो वही, आपने उसमें से आलू क्यों नहीं निकाला?
साथ वाली ज़मीन है, एक ही ज़मीन है, लाइन खींची गई है।
आपसे ज़्यादा आलू क्यों नहीं निकाला गया? उन्होंने क्यों ज़्यादा निकाल?
तारड़ साहब, India के अंदर तो अभी हाल ही में G20 का एक बड़ा कामयाब इजलास हुआ, बल्कि G20 की मीटिंग थी। उधर अमेरिका ने Pakistan की कुछ कंपनियों को जो है वो ब्लैकलिस्ट कर दिया है china के साथ। टोटल तो उन्होंने और भी दुनिया की कंपनीज ब्लैकलिस्ट की हैं जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से हैं। उधर Pakistan में जो इमरान खान साहब हैं उनको पुलिस पकड़ने गई, वो पकड़ाई नहीं दे रहे। वो आसिफ जरदारी साहब कह रहे हैं कि बिस्तर के नीचे हैं, कोई उनको कुछ हुआ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, तो अदालतें जो हैं वो इंतज़ार कर रही हैं। तो ये डॉलर जो है वो 300 के करीब पहुंच गया हुआ है। How do you see these unfolding things के हमें तो अमेरिका जो है वो ब्लैकलिस्ट करता है और India को टेक्नोलॉजी दी जा रहा है, पैसा भी दिया जा रहा है, सब कुछ दिया जा रहा है। How do you see this sir?
Cheema साहब, आपको अमेरिका ने अब फ्यूचर में china, आपको फ्यूचर में India के जरिए होके आपसे डील करना हो। आपको अमेरिका फ्यूचर में उस तरह डील करेगा जिस तरह आपको India चाहेगा। This is written everywhere in Washington DC. बल्कि इस वक्त मैं मेरे मुझे कल शेयर की एक दोस्त मेरे ने कि यहाँ पे तकरीबन 30 से 35 जो फॉर्चून 500 कंपनीज जिनकी 100 बिलियन से ऊपर उनकी ट्रेडिंग है पर ईयर, उनके सीईओ भारतीय है। वर्ल्ड बैंक के अंदर अजय बंगा होगा तो वो आपको सपोर्ट करेगा, वो क्यों करेगा आपको? और उसके बाद आपको मैंने बताया था कि फैटफ का हेड है वो भी मिस्टर कुमार, वो भी भारतीय निजात है, वो क्या ख्याल है कि आपको सपोर्ट करेंगे? और दूसरा, मैं समझता हूं कि आप आपने जिस तरीके से अगले दिन कश्मीरियों के एक कश्मीरी लीडर के जनाजे के ऊपर जलसा किया गया रावलपिंडी में, और जिस तरीके से वहां पे स्पीचेस दी गई हैं उसमें, और वो भारत में जिस वो तैयारी कर रहे हैं कि हम फैटफ में आपको लेकर जाएंगे, इन सर्कमस्टांसेस में आप समझते हैं कि आपको कहीं से रिलीफ मिलेगा? और दूसरा कि लीडरशिप आपकी इस वक्त मौजूद नहीं है कहीं भी। दूसरा, आप एक एक साल के अंदर तीन तीन फाइनेंस मिनिस्टर मुख्तलिफ पॉलिसियां लेकर आते रहे हैं, वो आपका ट्रस्ट फैक्टर तो है नहीं। अब उसमें मैं बताना चाहूंगा कि एक तो मैं मेरी हम्बल रिक्वेस्ट होगी Pakistan के लोगों से कि अपना कंपैरिजन अब भारत के साथ करना छोड़, वो आपको 100 साल का गैप दे चुके हैं। आप बांग्लादेश के साथ भी कंपैरिजन ना किया करें, वो आपको एटलीस्ट 50 साल का गैप दे चुके हैं।